नमस्कार, आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि राजस्थान में प्रधानमंत्री मोदी के दौरे से पहले ही सियासत गर्मा चुकी है। बता दें दरअसल सीएम Ashok Gehlot के द्वारा प्रधानमंत्री मोदी पर आरोप लगाया गया है। उनका कहना है कि PMO ने उनके भाषण के तीन मिनट हटा दिए हैं और साथ ही उनका ये भी कहना है कि उन्हें निमंत्रण ही नहीं भेजा गया, जिसके बाद PMO की ओर से ट्वीट किया गया और सीएम Ashok Gehlot के इस झूठे आरोप का पर्दाफाश किया गया है। बता दें PMO की ओर से बाकायदा यह कहा गया है कि प्रोटोकॉल के तहत उन्हें निमंत्रण भेजा गया, बुलावा भेजा गया, लेकिन Ashok Gehlot के ऑफिस से ही मना कर दिया गया। लेकिन इसके बावजूद PMO ने यह भी कहा है कि आपका स्वागत है, आप प्रोग्राम में आइए, साथ ही योजनाओं की जो शिला पट्टिका है उसमें भी आपका नाम अंकित है। लेकिन यहां पर देखने को मिल रहा है कि किस तरीके से सीएम Ashok Gehlot जो है वो PMO को लेकर के और प्रधानमंत्री मोदी पर झूठा आरोप लगा रहे हैं। इस बीच राजनीति जो है कहीं ना कहीं राजस्थान में पूरी तरीके से गरमाई हुई है। इस बीच कई सारे BJP नेताओं का भी बयान सामने आया है कि जब राजस्थान में स्थिति इतनी ज्यादा खराब है, ना तो वहां पर महिलाएं सुरक्षित हैं, ना तो आम जनता, और ऐसे में सबसे ज्यादा जो चर्चा का विषय है वो है लाल डायरी। आखिर इस लाल डायरी में क्या राज है जिससे Ashok Gehlot को इतना ज्यादा डर लगने लगा है कि अब वो प्रधानमंत्री मोदी के दौरे से भी घबराने लगे हैं। बता दें राजस्थान विधानसभा चुनाव से पहले सियासी तैयारी शुरू हो चुकी है। आज प्रधानमंत्री मोदी राजस्थान यात्रा पर निकल चुके हैं, लेकिन इससे पहले ही वहां पर राजनीति जमकर देखने को मिली। दरअसल पीएम की यात्रा से पहले राज्य के सीएम Ashok Gehlot ने एक ऐसा ट्वीट किया जिसका जवाब सीधे PMO के Twitter अकाउंट से मिला। बता दें Ashok Gehlot ने ट्वीट करके कहा था कि पीएम ने कार्यक्रम से उनका तीन मिनट का संबोधन हटा दिया, इसलिए वो पीएम का स्वागत नहीं कर पाएंगे। इसके जवाब सीधे PMO के Twitter हैंडल से मिला, जिसके बाद कहीं ना कहीं Ashok Gehlot की बोलती भी बंद हो गई। आपको बता दें जिसके बाद जहां PMO की ओर से Ashok Gehlot को जवाब मिला, तो इसी के साथ ही BJP के कई कद्दावर नेताओं ने भी यहां पर Ashok Gehlot की बोलती बंद की, जिसमें से सीपी जोशी, अर्जुन राम मेघवाल समेत कई नेता शामिल हैं। साथ ही आम जनता ने भी यहां पर Ashok Gehlot को फटकार लगाई और उन्होंने तो ये तक कह दिया कि जिस तरीके से आप पिछली बार प्रधानमंत्री मोदी के साथ कार्यक्रम में शामिल हुए थे, आप दोनों एक ही मंच पर खड़े थे, लेकिन वहां पर Ashok Gehlot की बजाय प्रधानमंत्री मोदी की नारेबाजी हो रही थी और शायद इसी बात का आपको डर है जिसकी वजह से आप इस कार्यक्रम में जाना ही नहीं चाहते। आपको बता दें, BJP के नेता हैं सीपी जोशी, ये लिखते हैं कि मुख्यमंत्री जी आप गलत तथ्य पेश करके प्रदेश की जनता को गुमराह क्यों करना चाहते हैं। आज के कार्यक्रम में प्रोटोकॉल के अनुसार आपको विधिवत आमंत्रण किया गया है। लोकार्पण पट्टिका में आपका नाम भी शामिल है। मना तो आपके कार्यालय के द्वारा किया गया है। इसी के साथ ही कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने भी ट्वीट कर Ashok Gehlot पर निशाना साधा। वे लिखते हैं कि सिर्फ मेडिकल कॉलेजों के निर्माण में नहीं गहलोत जी, राज्य की हर योजनाओं में केंद्र का पैसा लगा है और केंद्र सरकार की योजनाओं का नाम बदलकर आप Rajasthan को पिछले पांच सालों से गुमराह कर रहे हैं। लेकिन जनता इस ओछी राजनीति को समझ चुकी है और दो हज़ार तेईस में आपको जवाब देने के लिए तैयार है। इसी के साथ ही BJP कार्यकर्ता हैं लक्ष्मीकांत भरद्वाज, ये लिखते हैं कि आदरणीय मुख्यमंत्री जी, मुख्यमंत्री होकर इस तरीके का आचरण करना आपको शोभा नहीं देता। आप झूठ बोल रहे हैं। आपको कार्यक्रम में बुलाया गया था, आपका नाम कार्ड में भी छापा गया है। आपके कार्यालय ने PMO को बताया कि आप वहां नहीं जा रहे हैं। आप देश के राष्ट्रपति नहीं हैं और तीन महीने बाद मुख्यमंत्री भी नहीं रहेंगे। Rajasthan की जनता को सच बताओ। यानी कि यहाँ पर सीधे सीधे तौर से इन्होंने ये भी कह दिया है कि जल्द ही अब Rajasthan से Congress की विदाई तय है। इसी के साथ ही Rajasthan विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौर कहते हैं कि मुख्यमंत्री Ashok Gehlot जी धन्यवाद, आपने कम से कम ये तो स्वीकार किया कि राज्य में मेडिकल कॉलेजों की परियोजना में दो हज़ार दो सौ तेरह करोड़ केंद्र सरकार का भी अंशदान है। आप पूर्व में संचालित मेडिकल कॉलेजों में फैकल्टी और अन्य संसाधनों पर ध्यान देते तो ज्यादा अच्छा रहता। जब किसानों का कर्जा माफ करना आपको नियंत्रण में नहीं था तो जन घोषणा पत्र में किसानों का दस दिन में कर्जा माफ करने का वादा क्यों किया था? अब सरकार अंतिम पायदान पर है तो आप केंद्र सरकार से कर्जा माफ करने की मांग कर रहे हैं। वन टाइम सेटलमेंट के लिए बनी कलका कमेटी का क्या हुआ? आपको बता दें, दरअसल जहां Ashok Gehlot ने यह आरोप लगाए हैं तो इसी के साथ ही उन्होंने अपनी कई सारे मांगे भी केंद्र सरकार के समक्ष रखी है। बता दें कि Rajasthan के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने ट्वीट कर कहा कि प्रधानमंत्री मोदी आप Rajasthan पधार रहे हैं। PMO ने कार्यक्रम से मेरा तीन मिनट का संबोधन हटा दिया है, इसलिए मैं भाषण के जरिए आपका स्वागत नहीं कर पाऊंगा। इस कारण मैं इस ट्वीट के माध्यम से आपका Rajasthan में तहेदिल से स्वागत करता हूं। इसी पर PMO की ओर से ट्वीट किया गया है।
इसके बाद PMO ने ट्वीट कर कहा कि प्रोटोकॉल के तहत हमने आपको निमंत्रण भेजा था और आपके भाषण के लिए समय भी दिया गया था, लेकिन आपके ऑफिस ने कहा कि आप इसमें शामिल नहीं हो पाएंगे। पीएम Narendra Modi की पिछली यात्रा के दौरान भी आपको हमेशा बुलाया गया है। आप उन सभी कार्यक्रमों में अपनी उपस्थिति दर्ज कराते रहे हैं। आज भी आप इस कार्यक्रम में शामिल हो सकते हैं। आपका स्वागत है। आपका नाम सभी जगह अंकित किया गया है। विकास के काम वाली पट्टियों पर भी आपका नाम है। अगर कोई शारीरिक परेशानी ना हो तो आप कार्यक्रम में शामिल हो सकते हैं। बता दें, इसी के साथ ही Ashok Gehlot ने अपनी कई सारी मांगे भी केंद्र सरकार के समक्ष रखी है। उन्होंने ट्वीट कर आगे ये भी कहा है कि आज हो रहे 12 मेडिकल कॉलेजों के लोकार्पण और शिलान्यास राजस्थान सरकार व केंद्र सरकार की भागीदारी का परिणाम है। इस मेडिकल कॉलेज की परियोजनाओं की लागत तीन हजार छह सौ नवासी करोड़ रुपए है, जिसमें 2,213 करोड़ रुपए केंद्र का है और 1,476 करोड़ राज्य सरकार का अंशदान है। मैं राज्य सरकार की ओर से सभी को बधाई देता हूं। साथ ही उन्होंने कहा कि मैं इस कार्यक्रम में अपने भाषण के माध्यम से जो मांग रखता वो इस ट्वीट के माध्यम से रख रहा हूं। आशा करता हूं कि छह महीने में की जा रही सातवीं यात्रा के दौरान आप इन्हें पूरी करेंगे। उन्होंने कहा कि राजस्थान खासकर शेखावटी के युवाओं की मांग पर अग्निवीर स्कीम को वापस लेकर सेना में परमानेंट भर्ती पूर्ववत जारी रखी जाए। दूसरा, राज्य सरकार ने अपने अंतर्गत आने वाले सभी कोऑपरेटिव बैंकों से 21 लाख किसानों के 15,000 करोड़ रुपए के कर्ज माफ किए हैं। हमने केंद्र सरकार को राष्ट्रीयकृत बैंकों के कर्ज माफ करने के लिए वन टाइम सेटलमेंट का प्रस्ताव भेजा है, जिसमें किसानों का हिस्सा हम देंगे। इस मांग को पूरा किया जाए। साथ ही उन्होंने अगली मांग रखते हुए कहा कि राजस्थान विधानसभा ने जातिगत जनगणना के लिए संकल्प पारित कर भेजा है। केंद्र सरकार इस पर अविलंब निर्णय ले। साथ ही उन्होंने कहा कि एनएमसी की गाइडलाइंस के कारण हमारे तीन राज्यों में खोले जा रहे मेडिकल कॉलेजों में केंद्र सरकार से कोई आर्थिक सहायता नहीं मिल रही है। ये पूरी तरह स्टेट फंडिंग से बन रहा है। इन आदिवासी बाहुल्य तीन जिलों में मेडिकल कॉलेज में भी केंद्र सरकार 60% की फंडिंग दे। साथ ही उन्होंने कहा कि पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना को राष्ट्रीय महत्व की परियोजना का दर्जा दिया जाए। उन्होंने साथ ही ये भी कहा कि मेरा आपसे निवेदन है कि आप इन मांगों पर आज सकारात्मक रुख अपनाकर प्रदेशवासियों को आश्वस्त करें। बता दें, जिस तरीके से Ashok Gehlot ने यहां पर झूठा आरोप लगाया था PMO पर, तो इसका जवाब जहां PMO की ओर से ट्वीट करके दिया गया, तो इसी के साथ ही कई सारे BJP नेताओं और जनता ने भी Ashok Gehlot की पोल खोलते हुए उन्हें करारा जवाब दिया है। साथ ही राजस्थान में जिस तरीके की आज की माहौल है, चाहे वो महिलाओं को लेकर के, आम जनता को लेकर के, वहां के गरीब लोगों को लेकर के हो, युवाओं को लेकर के हो, इन तमाम चीजों पर ध्यान आकर्षित कराने की कोशिश की है। साथ ही उन्होंने लाल डायरी का रहस्य भी पूछा है कि क्या लाल डायरी को लेकर के अब Ashok Gehlot को इतना ज्यादा डर लग, सताने लगा है कि अब वो प्रधानमंत्री मोदी के दौरे से भी घबराने लगे हैं। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।